मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी श्रिमान अमित शाह, नेशनल कॉपरेटिव उनियन के पसेडेंट श्रिमान दिलिप संगानी, डक्टर चंद्रपाल ची यादव, देश के कौने कौने से जुड़े कोपरेटिव उनियन के सभी सदस्या, हमारे किसान भाई भेहन, अन्य महानुभाव, देविय और सज्जनों, आप सभी को सत्रवे भारतिय सहकारी मा संभेलन की बहुत-बहुत-बधाई, मैं आप सभी का इस संभेलन में स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ, साथियों, आज हमारा देश, विक्सीत और आत्मनिर बर भारत के लक्ष पर काम कर रहा है, और मैंने लाल के लिए से कहा है, हमारे हर लक्ष की प्राप्ति के लिए, सबका प्रयास आवशक है, और सहकार की स्पिरिट भी तो सबका प्रयास का ही संदेश देती है, आज अगर हम दूद उत्पादन में विश्व में नंबर एक है, तो इसमें डेजी कॉपरेटिव का बहुत बड़ा योगदान है, भारत अगर दुनिया के सबसे बड़े चीनी उत्पादक देशों में से एक है, तो इसमें भी सहकारिता का बड़ा योगदान है, देश के बहुत बड़े हिस्से में कॉपरेटिव से छोटे किसानों का बहुत बड़ा संबल बनी है, आज डेवी जैसे सहकारिक्षेत्रे में लगबग साथ प्रतिशत भागेदारी हमारी माताओं बहनों की है, इसलिए जब विक्सिद भारत के लिए बड़े लक्षों की बात आई, तो हमरे सहकारिता को एक बड़ी ताकत देने का फैसला किया, हमने पहली बार जिसका भी अमिद भाइनी विस्तार से वरणन किया, पहली बार सहकारिता के लिए अलग मंत्रा ने बनाया, अलग बजेट का प्रावधान किया, आज कोपरेटिव्स को वैसी ही सुविदाएं, वैसा ही प्लेट्वर्म उपलब्द कराया जा रहा है, जैसा कॉर्पोरेट सेक्टर को मिलता है, सहकारी समित्यों की ताकत भणाने के लिए, उनके लिए टैक्स की दरों को भी कम किया गया है, सहकारी तक्षेत्र से जुड़े जो मुद्दे वर्सों से लंबित थे, उन्हें तेज गती से सुल जाया जा रहा है, सहकारी बैंकों को भी मजबूती दी है, सहकारी बैंकों को नई ब्रांच खोलने हो, लोगों के घर पहुँचकर बैंकिंग सेवा देनी हो, इसके लिए नियमों को आसान बनाया गया है, साथ क्यों इस कारकम से इतनी बड़ी संख्या में हमारे किसान भाई बहन जुड़े हैं बीते नव वर्षों में जो नीतियां बडली है निरने लिए गए उनसे क्या बडलाव आया है यह आप अनुभव कर रहे हैं आप याद कीजिए 2014 से पहले अक्सर किसानों की मांग क्या होती थी किसान कहते थे कि उन्हें सरकार की मदद बहुत कम मिलती है और जो थोड़ी सी मदद भी मिलती थी वो बिचोलियों के खाते में जाती थी सरकारी योजनाओं के लाप से देश के छोटे और मजले किसान बंचीती ही रहते थे पिछले नव वर्षों में ये स्थीती बिलकुल बदल गई है आद देखिये करोडों छोटे किसानों को पी एम किसान सम्मान निधी मिल रही है और कोई बिचोलिया नहीं कोई फरजी लाभारती नहीं बीते चार वर्षों में इस योजना के तहट डाई लाग करोड रुपिये आप सब सहकारी क्षेत्र का नेत्रुत्व करने वाले लोग हैं मैं आशा करूं का गिन आकड़ों पर आप गोर करेंगे डाई लाग करोड रुपिये सीधे किसानों के बैंक खातों में भेजे गए यह कितनी बड़ी रकम है इसका अंदाजा आप एक और आकड़े से अगर मैं तुर्णा करूंगा तो आप आसानी से लगा सकेंगे कि 2014 से पहले के पांच वर्षों के कूल कुर्षी बजेट ही मिला दें पांच साल का एगरिकल्चर बजेट तो वो नब्बे हजार करोड रुपिय से कम था नब्बे हजार से कम यानि तब पूरे देश के कुरुशी ववस्ता पर जीतना खर्च तब हुआ उसका लगबग तीन गुना हम सिर्फ एक स्किम यानि पी एम किसान सिम्मान दिदी पर खर्च कर चुके हैं साथियों दुनिया में निरंतर महंगी होती खादों केमिकल्स का बोच किसानों पर ना पड़े इसकी भी गारंटी और यह मोधी की गारंटी है केंद्र की भाजपा सरकार ने आपको दिया है आज किसान को यूरिया बैग एक बैग का करीब करीब दो सो सत्तर रुपिय से भी कम कीमत पर यूरिया की बैग मिल रही है यही बैग बंगला देश में साथ सो बिस रुपिय में पाकिस्तान में आठ सो रुपिय में चीन में दो हजार एक सो रुपिय में और भायों भनों अमेरिका जैसे विक्षित देश में इतना ही यूरियां तीन हजार रुपिय से अधीक में किसानों को मिल रहा है यह नहीं लगता है कि आपके गले बात उतर रही है जब तक यह फर्क समझेगे नहीं हम आखिर कर गारंटी क्या होती है किसान के जीवन को बदलने के लिए कितना महा भगिरत प्रयाद जरूरी है इसके इसमें दर्शन होते हैं कुल मिलाकर अगर देखे तो बीते नव वर्सों में सिर्फ फर्टिलाइजर सबसीडी पर सिर्फ सबसीडी फर्टिलाइजर की मैं बात कर रहा हूं भाजपा सरकार ने दस लाग करोड से अधिक रुपिय खर्च किये इससे बड़ी गारंटी क्या होती है भाई साथियों किसानों को उनकी फसल की उचीत किमत मिले इसे लेकर हमारी सरकार सुरू से बहुत गंबीर रही है पिछले नौ साल में एमेसपी को बढ़ा कर एमेसपी पर खरीद कर पंद्रा लाग करोड रुपिय से जादा किसानों को दिये गए हैं यानि हिसाब लगाएं तो हर वर्ष हर वर्ष केंद्र सरकार आज साड़े छे लाग करोड पे से अधिक खेती और किसानों पर खर्च कर रही है जिसका मतलब है कि प्रती वर्ष हर किसान तक सरकार आउसतन पच्चास हजार रुपिये किसी ने किसी रूप में उसे पहुँचा रही है यानि भाजपां सरकार में किसानों को अलग अलग तरह से हर साल पच्चास हजार रुपिया मिलने की गारंटी है यह मोदी की गारंटी है और मैं जो किया है वो बता रहा हूं वादे नहीं बता रहा हूं कि साथ्यों कि किसान हितेश सी एप्रोज को जारी रखते हुए कुछ दिन पहले एक और बड़ा निरने लिया गया है केंद्र सरकार ने किसानों के लिए तीन लाग सत्तर हजार करोड रुपिय का एक पैकेज गोशित किया है यही नहीं गन्ना किसानों के लिए भी उचीत और लापकारी मुल्य अब रिकॉर्ड 315 रुपिय प्रतिक किंटल कर दिया गया है इससे पांच करोड चे अधिक गन्ना किसानों को और चीनी मिलों में काम करने वाले लाख्यों स्रमीकों को सीधा लाब होगा साथ्यों अम्रित काल में देश के गाउं देश के किसान के सामर्थ को बढ़ाने के लिए अब देश के कोपरेटिव सेक्टर की भूमी का बहुत बड़ी होने वाली है सरकार और सहकार मिलकर विक्सित भारत आत्म निर्भर भारत के संकल्प को डबल मजबूति देंगे आप देखिए सरकार ने डिजीटल इंडिया से पारदर्शिता को बढ़ाया सीधा लाप हर लाभारती तक पहुचाया आज देश का गरीब से गरीब व्यक्ति भी मानता है कि उपर इस तर से ब्रस्टाचार और भाई भतियावाद अब खत्म हो गया अब जब सहकारिता को इतना बढ़ावा दिया जा रहा है तो यह आवशक है कि सामान्य जंग हमारा किसान हमारा पशुपालग भी रोज मरा की जिंदिगी में इन बातों को अनुवो करें और वो भी यही बात कहें यह आवशक है कि सहकारी सेक्टर पारदर्शिता का करप्शन रहीत गवरनेंस का मोडल बने देश के सामान्य नागरिक का कोप्रेटिव्ट पर भरोसा और अधिक मजबूत हो इसके लिए आवशक है कि जितना संबव हो डिजीटल व्यवस्ता को सहकारीता में बढ़ावा मिले कैश लेन देन पर निर्भरता को हमें खत्म करना है इसके लिए अगर आप अभियान चला कर दो प्रयास करेंगे और आप सब सहकारी छेत्र के लोग मैंने आपका एक बहुत बड़ा काम कर दिया है मंत्राले बना दिया अब आप मेरा एक बड़ा काम कर दिए डिजिटल की तरफ जाना कैश लेश पूरा अगर हम सब मिलकर के प्रयास करेंगे तो जरूर तेजी से सफलता मिलेगी आज भारत की पहचान दुनिया में अपनी डिजिटल लेंदेन के लिए होती है ऐसे में सहकारी समित्यां सहकारी बैंकों को भी इसमें अब अग्रणी रहना होगा इससे ट्रांस्परंसी के साथ साथ मार्केट में आपकी एफिशन्सी भी बढ़ेगी और बहतर प्रतिश्परधा भी संबव हो सकेगी साथियों प्रात्विक्स तरकी सबसे एहम सहकारी समीती यानि पैक्स अब पारदर्थिता और आधुनिक्ता का मॉडल बनेगी मुझे बताया गया है कि अभी तक साथ हजार चे जादा पैक्स का कॉम्पूर्टर्राइजेशन हो चुका है और इसके लिए मैं आपको बधाई देता हूँ लेकिन बहुत आवशक है कि सहकारी समयतियां भी अपना काम और बहतर करें टेक्नलोजी के प्रयोग पर बल दें जब हर स्तर की सहकारी समयतियां कोर बैंकिंग जैसी ववस्ता अपनाएंगी जब सदस्य ओनलाइन ट्रांजेक्शन को स्थ प्रतिश्थ स्विकार करेंगे तो इसका देश को बहुत बड़ा लाब होगा साथियों आज आप ये भी देख रहे हैं कि भारत का निर्यात एक्सपॉर्ट लगातार नए रिकॉर्ड बना रहा है मेकिन इंडिया की चर्चा भी आज पूरी दुनिया में हो रही है ऐसे में आज सरकार का प्रयास है कि सहकारिता भी इस शेत्र में अपना योगदान बढ़ाएं इसी उद्देश के साथ आज हम मैनुफेक्टेनिंग से जुड़ी सहकारी समितिया को विशेश रुप से प्रोच्षाहित कर रहे हैं उनके लिए टेक्स को भी अब बहुत कम किया गया है सहकारिता सेक्टर निर्याद बढ़ाने में भी बड़ी भूमी का निभा रहा है डेरी सेक्टर में हमारे कोपरेटिव बहुत शांदार काम कर रहे हैं मिल्क पाउडर बटर और घी अज बड़ी मात्रा में एक्सपोर्ट हो रहा है अब तो साथ हनी में भी प्रविश कर रहे हैं हमारे गाउं देहात में सामर्त की कमी नहीं है बलकि संकल्पपत होकर हमें आगे बढ़ना है आज आप देखिए भारत के मोटे अनाच मिलेट्स मोटे अनाच जिसके पहचान दुनिया में बन गई है श्री अन्न यह श्री अन्न लेकर के उसकी भी चर्चा बहुत बढ़ रही है इसके लिए विश्व में एक नया बाजार तयार हो रहा है और मैं तो अभी अमेरिका गया था तो राश्प्रति जी ने जो भोज रखा था उसमें भी यह मोटे अनाच को श्री अन्न की वराइटी रखी थी भारत सरकार की पहल के कारण पूरी दुनिया में इस वर्ष को इंटरनेशनल मिलेट्स येर के रुप में मनाया जा रहा है क्या आप जैसे सहकारिता के साथ ही देश के श्री अन्न को विश्व बाजार तक पहुचाने के लिए प्रयात नहीं कर सकते हैं और इससे छोटे किसानों को आयका एक बड़ा साधन मिल जाएगा इससे ओशक खान पान की एक नई परमपरा शुरू होगी आप जरूर इस दिशा में प्रयास किजिए और सरकार के प्रयासों को आगे बढ़ाईए साथियों बीते वर्षों में हमने दिखाया है कि जब इच्छा शक्ती हो तो बड़ी से बड़ी चुनोतों को भी चुनोती दी जा सकती है जैसे मैं आपसे गन्ना कॉपरेटिव की बात करूंगा एक समय था जब किसानों को गन्ने की किमत भी कम मिलती थी और पैसा भी कई कई सालों तक फसा रहता था कि गन्ने का उत्पादन जदा हो जाए तो भी किसान दिकत में और गन्ने का उत्पादन कम हो तो भी किसान की परिशानी बढ़ती थी ऐसे मैं गन्ना किसानों का कोपरेटिव उस पर भरोजा ही समाथ हो रहा था हमने इस समस्या के स्थाइश समाधान पर फोकस किया हमने गन्ना किसानों के पुराने भुकतान को चुकाने के लिए चीनी मिलों को 20,000 करोर रुपय का पैकेज दिया हमने गन्ने से इथेनोल बनाने और पैट्रोल में इथेनोल की ब्लेंडिंग पर जोड दिया आप कल्पना कर सकते हैं बीते 9 साल में 70,000 करोर रुपय का इथेनोल चीनी मिलों से खरीदा गया है 70,000 इससे चीनी मिलों को गन्ना किसानों को समय पर भुकतान करने में मदद मिली है पहले गन्ने के जादा दाम देने वाले पर जो टैक्स लगा करता था उसे भी हमारी सरकार ने खत्म कर दिया है टैक्स से जुड़ी जो दसों को पुरीनी सनमस्य थी उसे भी हमने सुल जाया है इस बज़ेट में भी दस हजार करोड रुपी की विशेश मदद सहकारी चीनी मिलों को पूराना क्लेम सेटल करने के लिए दी गई है यह सारे प्रयास सुगर कैन सेक्टर में थाई बड़लाव ला रहे हैं इस सेक्टर की कोपरेटरिस को मजबूत कर रहे हैं साथ क्यों एक तरफ हमें निर्यात को बढ़ाना है तो वहीं दूसरी तरफ आयात पर अपनी निर्भरता को निरंतर कम करना है हम अक्सर कहते हैं कि भारत अनाज में आत्म निर्भर है लिगन सच्चाई क्या है केवल गेहूं धान और चीनी में आत्म निर्भरता काफी नहीं है जब हम खाद्य सुरक्षा की बात करते हैं तो यह सिर्फ आटे और चावल तक सिमित नहीं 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 है मैं आपको कुछ बातें याद दिलाना चाहता हूं खाने के तेल का आयात हो दाल का आयात हो मचली के चारे का आयात हो फूर सेक्टरन में प्रोसेट और अन्य उत्पादों का आयात हो इस पर हम हर वर्ष आप चौंक जाएंगे मेरे किसान भाई बहनों को जगाईए हर वर्ष दो से धाई लाग करोड रुपिया हम खर्च करते हैं जो पैसा विदेश जाता है यानि यह पैसा विदेश बेजना पड़ता है यह बारत जैसे अन्य प्रधान देश के लिए क्या सही बात है क्या इतने बड़े होनार सहकारी छेत्र क्या नित्रुत्व मेरे सामने बैटा है तो मैं स्वाभावी गुरुप से आप से प्रिक्षा करता हूं कि हमें क्रांती क दिशा में जाना पड़ेगा गई कि क्या यह पैसा बारत के किस्वारीं किसानों के जेब में जाना चाहिए करे नहीं जाना चाहिए शोन हुआ हम यह समij आना है कि हमारे पास टेल के बड़े कुएं नहीं है हमें पैट्रोल डीजल महार से मंगाना पड़ता है वो अमारी मजबूरी है लेकिन खाने के तेल में उसमें तो आप मंदिर भरता संभव है आपको जानकारी होगी कि केंद्र सरका में इसके लिए मिशन मोरी में काम किया है जैसे एक मिशन पाम ओयल शुरू किया है पामोलिन की खेती पामोलिन का तेल उसे उपलब दो उसी प्रकार से तिलहन के फसलों को बढ़ावा देने के लिए बड़ी मात्रा में इनिशिटिव लिए जा रहे हैं देश की कोपरेटिव संसाएं इस की बागडोर ठाम लेगी तो देखिएगा कितनी जल्दी हम खाद्य तेल के मामले में आप मंदिर बर हो जाएंगे आप किसानों को जागरुक करने से लेकर प्लांटेशन टक्लोलोजी और खरीदी से जुड़ी हर प्रकार की जानकारी हर प्रकार की सुविधाएं दे सकते हैं साथ केंद्र सरकार ने एक बहुत बड़ी योजना फिसरी सेक्टर के लिए शुरू की है पीम मच्ष संपदा योजना से आज मच्छली के उत्पादन में बहुत प्रगती हो रही है देश बर में जहां भी नदिया है छोटे तालाब है इस योजना से ग्रामीनों को किसानों को आयका अतिरिक्त साधन मिल रहा है इसमें लोकल स्तर पर फिड उत्पादन के लिए भी भी सायता दी जा रही है आज 25,000 से जादा सहकारी समितियां फिशरी सेक्टर में काम कर रही है इससे फिश प्रोसेसिंग फिश द्राइंग और फिश क्योरिंग फिश स्टोरेज फिश कैनिंग फिश ट्रांसपर्ट ऐसे अनेक काम उनको आज और्गनाइजवे में बल मिला है मच्छोराओं का जीवन बहतर बनाने में और रोजगान दिर्मान में मदद मिली है पिछले नव वर्षों में इनलेंड फिशरीज में भी दो गुनी वृत्ति हुई हैं और जैसे हमने सहकारिता मंत्राले अलग बनाया उससे एक नई ताकत खड़ी हुई है वैसे ही लंबे समय से मांग थी देश को फिशरीज के लिए अलग मंत्राले बनाना चाहिए वो भी हमने बना दिया उसकी वी अलग बजेट की विवस्ता की और उस खेत्र के पनणाम नजर आने लगे हैं इस अभियान को सहकारिता सेक्टर और विस्तार कैसे दे सकता है इसके लिए आप सभी साथी आगे आएं यही मेरी आपसे अपेच्छा है सहकारिता सेक्टर को अपनी पारंपारिक एप्रोच से कुछ अलग करना होगा सरकार अपनी तरफ से हर प्रयास कर रही है अम मचली पालन जैसे अनेक नए सेक्टर में भी पैक्स की भूमिका बढ़ रही है हम देश भर में दो लाख नई मल्टी पर्पस सोसाइटी बनाने के लक्ष पर काम कर रहे हैं और जैसे अमीद भाई ने का अब सब पंचायतों में जाएंगे तो यह आकड़ा और आगे बढ़ेगा इससे उन गावां उन पंचायतों में भी सहकारिता का सामर्त पहुंचेगा जहां अभी यह व्यवस्ता नहीं है साथियों बीते वर्षों में हमने किसान उत्पादक संगों यानि एप्योस उसके निर्मार पर भी विशेश बल दिया है अभी देश बर में दस हजार नए एप्योस के निर्मार पर काम चल रहा है और इसपे से करीब करीब 5000 बन भी चुके हैं यह एप्यों छोटे किसानों को बड़ी ताकत देने वाले यह चोटे किसानों को मार्केट में बड़ी फोर्स बनाने के मात्यम है बीच से लेकर बाजार तक हर व्यवस्ता को छोटा किसान कैसे अपने पक्ष में खड़ा कर सकता है कैसे बाजार की ताकत को चुनवती दे सकता है यह उसका अभियान है सरकार ने पैक्स के द्वारा भी एप्यों बनाने का निर्न लिया है इसलिए सहकारी सम्वितियों के लिए इस खेत्र में अपार संभावनाए है साथियों कोप्रेटिव सेक्टर किसान की आय बढ़ाने वाले दूसरे माध्यमों को लेकर सरकार के प्रयासों को भी ताकत दे सकते हैं शहत का उत्पादन हो और्गेनिक फूड हो खेत की मेड पर सोलर पैनल लगाकर अनदाता उर्जादाता बनाने का अभियान हो बिजली पैदा करने का अभियान हो सोयल की टेस्टिंग हो सहकारिता सेक्टर का सहयोग बहुत आवशक है साथियों आज केमीकल मुक्त खेती नेचरल फार्मिंग सरकार की प्राफिक्ता है और मैं अभी दिली की उन दो बेटियों को बढ़ाई देता हूं कि उन्हों ने अपने दिल को जगजोर दिया धर्ती माँ पुकार पुकार करके कह रही है कि मुझे मत मारो बहुत उत्तम तरीके से नाटे मंचन के द्वारा उन्होंने हमें जगाने का प्रयास किया है मैं तो चाहता हूँ हर कोपरेटिव संस्ता इस प्रकार के एक टोली तयार करें जो टोली हर गाओं में इस प्रकार के मंचन करें लोगों को जगाएं हाल में ही एक बहुत बड़ी योजना पी-म प्रमान को स्विकृति दी गई है पी-म प्रणाम लक्ष यह कि जादा से जादा किसान केमिकल मुक्त खेती अपनाएं इसके तहट वैकलपी खादों और गोनिक खाद के उत्पादन पर बल दिया जाएगा इससे मिट्टी भी सुरक्षित होगी और किसानों की लागत भी कम होगी इसमें सहकारिता से जुड़े संगठनों का योगदान बहुत एहम है मेरा सभी सहकारित संगठनों से अगर है किस अभियान के साथ जादा से जादा जुड़िये आपताय कर सकते हैं कि अपने जिले के पांच गाओं को केमिकल मुक्त खेती के लिए सत्प्रतिशत हम करके रहेंगे पांच गाओं और उन पांच गाओं में किसी भी खेत में एक ग्राम भी केमिकल का प्रयोग नहीं होगा यह हम सुनिचित कर सकते हैं इसे पूरे जिले में इसको लेकर जागरुपता बढ़ेगी सबका प्रयास बढ़ेगा साथियों एक और मिशन है जो केमिकल मुक्त खेती और अतिरिक्त आय दोनों सुनिचित कर रहा है यह गोबर धन-йोजना इसके तहरे देश भर में वेश से वेश्ट बनाने का काम किया जा रहा है प्रयों को गोबर से कचले से बिजलीं और जैवी खांद बनाने का यह बहुत बड़ा माध्यम बनता जा रहा है सरकार ऐसे प्रांज का एक बहुत बड़ा नेटवर का तैयार कर रही है देश में अनेक बड़ी बड़ी कंपनियों ने पचांस से जादा बायो गेस प्रांज तैयार किये हैं गोबर्दन प्रांज के लिए सहकारी समितियों को भी आगे आने की आवशक्ता है इससे पशू पालकों को तो लाब होगा ही जिन पशूऊं को सड़कों पर छोड़ दिया गया है उनका भी सदुप्योग हो पाएगा है साथियों आप सभी डेरी सेक्टर में ए पशू पालन के सेक्टर में बहुत व्यापक रुप से काम करते हैं बहुत बड़ी संख्या में पशुपालक सहकारिता अंदोलन से जुड़े हैं आप सभी जानते हैं कि पशुओं की बिमारी एक पशुपालक को कितने बड़े संकट में डाल सकती है लंबे समय तक फूट एंड माउट डिसीज मूपकां और खुर्पकां हमारे पशुओं के लिए बहुत बड़े पीडा का कारण रही है इस बिमारी के कारण हर साल हजारों करोड रुप्य का नुक्सान पशुपालकों को होता है इसलिए पहली बार केंद्र सरकार ने भारत सरकार ने इसके लिए पूरे देश में एक मुप्त टिका करण अभियान चलाया है हमें कोवीड का मुप्त वैक्सिन तो याद है ये पशुओं के लिए भी उतना ही बड़ा मुप्त वैक्सिन का अभियान चल रहा है इसके तहट 24 करोड जानवरों का टिका करन किया जा चुका है लेकिन अभी हमें FMD को जड़ से खत्व करना बाकी है टिका करन अभ्यान हो या फिर जानवरों की ट्रेसिंग हो इसके लिए सहकारी समित्यों को आगे आना चाहिए हमें यह याद रखना होगा कि dairy sector में सिर्फ पशूपालग ही stakeholder नहीं है मेरी यह भावना को आदर करना साथियो सिर्फ पशूपालग ही stakeholder नहीं है बलकि हमारे पशूपी उतने ही stakeholder है इसलिए इसे अपना दाईत्व समझ करो हमें योगदान देना चाहिए साथियो सरकार के जितने भी मिशन है उनको सफल बनाने में सहकारिता के सामर्थ में मुझे कोई संदे नहीं है और मैं जिस राज्जी से आता हूँ वहां की मैंने सहकारिता की ताकत को देखा है सहकारिता ने आज़ादी के अंदोलन में भी बहुत मुहत्वपण भूमी का निभाई है इसलिए एक और बड़े काम से जुड़ने का आगर से मैं खुद को रोक नहीं पा रहा मैंने आवान किया है कि आज़ादी के 75 वर्ष के अउसर पर हर जिले में 75 अमरिज सरोवर बनाए एक वर्ष से भी कम समय में करीब करीब साथ हजार अमरिज सरोवर देश भर में बनाए जा चुके हैं बीते नव वर्षों में सिंचाई हो या पीने का पानी हो उसको गर गर खेट खेट पहुचाने के लिए जो काम सरकार ने किये हैं यह उसका विस्तार है यह पानी के स्रोथ बढ़ाने का रास्ता है ताकि किसानों को हमारे पशुआं को पानी की कमी ना आए इसलिए सहकारी सेक्टर से जुड़े सात्यों को भी इस पावन अभ्यान से जुरूर दुनना चाहिए आपकी किसी भी क्षेत्र की सहकारिता में एक्टिविटी हो लेकिन आपके ख्षमता के अनुसार आप ताय कर सकते हैं कि हमारी मनली है एक ताला बनाएगी दो बनाएगी पांच बनाएगी दस बनाएगी लेकिन हम पानी की दिशा में काम करें गाउं गाउं में अम्रिद सरोवर बनेंगे तो भावी पीडियां हमें बहुत आभार के साथ याद करेंगी आज जो हमें पानी उपलब्द हो रहा है न वो हमारे पुर्वजों के प्रयासों का परणाम है हमें हमारी भावी संतानों के लिए उनके लिए भी हमें कुछ छोड़के जाना है पानी से जुड़ा ही एक और भ्यान पर ड्रॉप मौर क्रॉप का है स्मार्ट सिंचाई को हमारा किसान कैसे अपनाएं इसके लिए जहांगरुकता बहुत आवश्चर है जादा पानी जादा फसल की गारंटी नहीं है माइक्रो इरिगेशन का कैसे गाउं गाउं तक विस्तार हो इसके लिए सहकारी समित्यों को अपनी भुमिका का भी विस्तार करना होगा केंद्र सरकार इसके लिए बहुत मदद दे रही है बहुत प्रोचान दे रही है साथियों एक प्रमुख विशह हैं भंणारण का भी अमिज्वाई ने उसका काफी ब्रणन किया है अनाज के भंणारण की सुविधा की कमी से लंबे समय तक हमारी खाज्द्य सुरक्षा का और हमारे किसानों का बहुत मुक्सान हुआ है आज भारत में हम जितना अनाज पैदा करते हैं उसका पचास प्रतिशत से भी कम हम स्टोर कर सकते हैं अब केंद्र सरकार दुनिया की सबसे बड़ी दुनिया की सबसे बड़ी बंडारण योजना लेकर आई है बीते अनेक दस्टकों में देश में लंबे अर्षा देख जो की काम उसका प्रणाम क्या हुआ करीब करीब चौदा सो लाग तन से अधिक की बंडारंग शमता अबर हमारे पास आए है कि आने वाले पांच वर्स में इसका पचास प्रतिशाने लगभग साथ सो लाग तन की नई बंडारंग शमता बनाने का हमारा संकल्प है यह निश्चित रुप से बहुत बड़ा काम है जो देश के किसानों का सामर्थ बढ़ाएगा गावों में नए रोजगार बनाएगा गावों में खेती से जुड़े इंफास्क्तर के लिए पहली बार एक लाग करोड रुपिय का स्पेशल फंड भी हमारी सरकार ने बनाया है मुझे बताया गया है कि इसके तहट बीते तीन वर्सों में 40,000 करोड रुपिय का निवेस हो चुका है इसमें बहुत बड़ा हिस्सा सहकारी समित्यों का है पैक्स का है हम गेट इंफास्क्तर के निर्माण में कोल स्टोरेज जैसी ववस्ताओं के निर्माण में सहकारी सेक्टर को और अधिक प्रयास करने की आवश्यक्ता है साथ क्यों मुझे विश्वास है नए भारत में सहकारी ता देश की आर्थिक धारा का ससक्त माध्यम बनेगी हमें ऐसे गाउं के निर्मार के तरफ भी बढ़ना है जो सहकारी ता के मॉडल पर चलकर आत्मंदिर भर बनेंगे इस ट्रांस्फरमेशन को और बहतर कैसे किया जा सकता है इस पर आपकी चर्चा बहुत एहम सिद्ध होगी कोपरेटिव्स में भी कोपरेशन को और बहतर कैसे बनाएं आप इस पर भी जुरूर चर्चा करिए कोपरेटिव्स को राजनीति के बजाएं समाज नीति और राष्ट्र नीति का वहाग बनना चाहिए मुझे विश्वास है आपके सुझाव देश पे सहकार आमदोलन को और मजबुति देंगे विख्षीद भारत के लक्ष की प्राप्ति में मदद करेंगे एक बार फिर आप सब के बीच आने का उसर मेरा आनंद हुआ मेरी तरब से भी आपको बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूं धन्यवार